HAP human anatomy and physiology एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर ना तो आपको कैलकुलेशंस करनी होती है, ना ही आपको कोई ट्रिक्स याद करनी होती है, ना ही कोई फॉर्मूला याद करना होता है। लेकिन फिर भी काफ़ी बच्चों का ये सवाल होता है कि हमसे ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी याद नहीं होता है, हमें समझ नहीं आता है कि किस तरीके से उसको याद करें, पढ़ें या फिर किस तरीके से नोट्स बनाएं। Hello everyone, welcome back to Pharmacy India Live. आज के इस क्लास के अंदर हम ये जानेंगे कि किस तरीके से आप ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, जो कि D.PHARMA फर्स्ट ईयर का एक काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, उसको इफेक्टिवली पढ़ सकते हैं और ऐसा पढ़ें कि एक बार या दो बार के बाद पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो शुरू करते हैं सबसे पहली चीज, और आज मैं आपको पांच ऐसी टिप्स बताने वाली हूं जिसकी हेल्प से आप ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के साथ साथ अगर आपके कोई दूसरे सब्जेक्ट भी वीक है या फिर आपको पढ़ने में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत हो रही है पढ़ने में, याद करने में, उनको भी आप इजीली पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। शुरू करते हैं सबसे पहली टिप। तो सबसे पहला पॉइंट हर एक सब्जेक्ट का मैं ये बताती हूँ, हर ये वाला जो पॉइंट अब बताने वाली हूँ ये सिर्फ HAP के लिए नहीं है, हर एक सब्जेक्ट के लिए है कि आप उसे किस तरीके से पढ़ते हैं, किस तरीके से याद करते हैं। सबसे पहला ट्रिक है बेसिक्स शुड बी क्लियर, यानी कि जितने भी आपके बेसिक्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं आपके पहले चैप्टर की बात करूं जिसका नाम है introduction to human anatomy and physiology, तो उसके अंदर आपको हर एक टर्मिनोलॉजी की डेफिनेशन पता होनी चाहिए कि इसका मतलब ये होता है। देखिए बेसिक शुड बी क्लियर, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सारी चीजें पढ़ लेनी है, सब कुछ ये पता होना चाहिए, फिर क्या फायदा मेरा इस वीडियो बनाने का, है ना। मैं ये आपसे कहना चाहती हूँ कि सबसे पहले आपको हर एक वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। मीनिंग मेरा मतलब है, जैसे अगर मैंने कहा पिनोसाइटोसिस, तो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं वो इमेज आ जानी चाहिए पिनोसाइटोसिस से रिलेटेड ये चीज हमने इधर पढ़ी थी, इस तरीके से। पिनोसाइटोसिस का मतलब होता है सेल रिंगिंग, बस इतना आपको पता होना चाहिए। यानी हर एक वर्ड का पर्टिकुलर मीनिंग क्या होता है, यू शुड नो दैट हर एक चीज में। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं हार्ट वाले चैप्टर की बात करूं, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की बात करूं, उसके अंदर आपके सामने कोई भी वर्ड आ जाए कि ऑरिकल्स क्या होते हैं, वेंट्रिकल्स क्या होते हैं, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। ऑरिकल मैंने कहा तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि हार्ट के ऊपर वाले जो दो कमरे हैं उनको ऑरिकल कहा जाता है। अगर मैंने वेंट्रिकल आपसे कहा तो आपके दिमाग में क्या आ जाना चाहिए कि जो आपका हार्ट है उसके नीचे जो दो कमरे प्रेजेंट होते हैं उनको वेंट्रिकल्स कहा जाता है। तो इसको कहा जाता है basic building should be clear, ठीक है। और इसी को बेसिक बिल्डिंग भी कहा जाता है कि आपको हर एक चीज की नॉलेज होनी ही होनी चाहिए। आपको सुनकर ऐसा ना लगे कि ये वर्ड कहाँ से आ गया, ये तो हमने पहली बार सुना है, हम तो जानते ही नहीं है ये क्या होता है। ऐसा कुछ भी आपके दिमाग में कभी भी नहीं आना चाहिए। ये सबसे पहली चीज होती है हर एक सब्जेक्ट को पढ़ने में।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है आपके नोट्स, जो कि एक बहुत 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 अहम रोल प्ले करते हैं आपके नंबर्स पे, आपकी जो भी एकेडमिक्स होती है उस पे। क्या होते हैं नोट्स और किस तरीके से बनाने चाहिए। नोट्स एक रामबाण है, यकीन नहीं होता है, आप करके देख लीजिए, आप प्रैक्टिकल करके देखिए। एक चीज एक महीना आप नोट्स ना बनाइए, उसके बाद अगले महीने आपको ऐसा लगेगा ही नहीं आ-, कि आपने कुछ पढ़ा है। आप पढ़िए, प्रॉपर नोट्स बनाइए, उसके बाद देखिए आपको फर्क अपने आप दिखाई लगने लगेगा। सबसे पहली चीज की मैं बता दूं कि नोट्स कैसे बनाने हैं। नोट्स आप एक सिंगल कलर से भी बना सकते हैं, एक सिंगल पेन से भी बना सकते हैं, दो पेन से भी बनाते हैं, लेकिन दो से ज्यादा मत लेना क्योंकि उसमें आपको लगने वाला है बहुत ज्यादा टाइम। तो हमें टाइम मैनेजमेंट भी पता होना चाहिए कि किस तरीके से हमको टाइम मैनेज करके चलना है, उसी के अकॉर्डिंग आपको नोट्स बनाने हैं। HAP पे अगर मैं बात करूं तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है। एक वर्ड लिखिए, उसका क्या मीनिंग है, क्या वो कहना चाह रहा है, बस काम खत्म। हार्ट की अगर आपको लोकेशन, कुछ चीजें देखिए, सबसे पहले टैबुलर फॉर्म में लिखना सीखें, ठीक है। अब मैं अगर आपसे बात करूं कि अगर आपको हार्ट के बारे में लिखना है तो हार्ट कहाँ प्रेजेंट होता है, लोकेशन लिख दो, ठीक है। हार्ट कैसा स्ट्रक्चर है वो लिख दो, हार्ट की आ, क्या उसके अंदर क्या फंक्शन है, बेसिक फंक्शन क्या है वो लिख दो। बस जब ये चीजें आप लिखकर अगले महीने पढ़ोगे, जब पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो चुका होगा, जब आप रिवाइज करोगे तो हर एक चीज को देखते ही आपको याद आ जाएगा कि मैंने ये वहां से पढ़ा था और इस तरीके से मैंने इसको लिखा था, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, और ये काफी इंपॉर्टेंट है कि आपको हर एक चीज फ्लो चार्ट के फॉर्म में ही लिखनी है। पैराग्राफ अवॉइड करिए एज मोर एज पॉसिबल, क्योंकि पैराग्राफ पढ़ने में आप खुद ही देख लीजिए, आप एक पैराग्राफ पढ़ने बैठते हैं, बीच में ही रुक जाते हैं कि नहीं इसमें क्या होगा, नहीं पता हमको, मजा भी नहीं आ रहा है पढ़ने में। लेकिन वही पॉइंट, वही पैराग्राफ अगर आप पॉइंट में कन्वर्ट कर ले, फ्लो चार्ट में कन्वर्ट कर ले, तो उसको पढ़ने में मजा भी आता है, वो याद भी होता है और उसको देखने का भी मन करता है, है ना। आप अगर किसी भी बुक्स की अगर मैं बात करूं, बुक्स में अगर ब्लैक एंड व्हाइट सब कुछ लिखा हो और इसी के साथ पैराग्राफ, पैराग्राफ, बड़े-बड़े पैराग्राफ अगर लिखे हो, और वहीं पर आपके पास दूसरी किताब है जिसके अंदर आपको कलरफुल डायग्राम्स देखने के लिए मिल रहे हैं, कलरफुल पॉइंट्स आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, और इसी के साथ ही साथ आपको वहां पर फ्लो चार्ट, टैबुलर फॉर्म में सारी की सारी चीजें मिल रही है, तो कौन सी चीजें आप प्रेफर करोगे? बेसिक सी बात है, जिसके अंदर फ्लो चार्ट हो, जिसके अंदर टैबुलर फॉर्म्स में सारी चीजें लिखी हुई हो। तो यही फर्क, फर्क होता है एक पैराग्राफ और फ्लो चार्ट में कि आपको उसको देखने का मन करेगा, आपको उसको पढ़ने का मन करेगा कि ये पॉइंट क्या कह रहा है, है ना। जैसे अगर मैं बात करूं, नर्वस सिस्टम ले लीजिए, तो इधर आपने लिखा नर्वस सिस्टम, ठीक है, इसके बाद उसके टाइप्स लिख दिए, नर्वस सिस्टम के कितने टाइप्स होते हैं, ठीक है। अब अगर आप नर्वस सिस्टम के टाइप्स लिख रहे हैं तो आपके पास एक और मौका है कि आप उस नर्वस सिस्टम के टाइप्स का भी सब टाइप आप लिख सकते हो और वहीं पर सारी चीजें आपको याद हो जाएगी, है ना। जैसे सीएनएस की अगर मैं बात करूं, नर्वस सिस्टम का पार्ट आपने लिखा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इसके बाद आपने लिख दिया ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, एक और कॉलम बना लो, उसके बाद ब्रेन के पार्ट्स लिख लीजिए, स्पाइनल कॉर्ड के पार्ट लिख लीजिए, वहीं पर पूरा टॉपिक समाप्त, है ना। वहीं पर उसके ब्रैकेट में थोड़ी थोड़ी चीजें लिख लो, जैसे सेरिब्रम क्या मेन फंक्शन है, हाइपोथैलेमस क्या मेन फंक्शन है, ऐसे याद हो जाएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि बहुत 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 जरूरी है, और ये पॉइंट है आपका कि जितना हो सके उतना डायग्राम प्रैक्टिस करिए, क्योंकि D.PHARMA फर्स्ट ईयर में ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं, बहुत आते हैं। अगर आपने किसी भी तरीके का डायग्राम अगर आप, अ, प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ट्राई करिए कि उसकी लेबलिंग बिल्कुल ठीक हो, क्योंकि क्या होता है कि जब एक बार दो बार आप चीजें गलत करने लगते हो तो वो दिमाग में कहीं ना कहीं अनकॉन्शियसली सेट हो जाता है और आप वो गलती एग्जाम में दोहरा सकते हो। तो आपको क्या करना है, जितना हो सके उतना ज्यादा एग्जाम से पहले आपको ये डायग्राम प्रैक्टिस करने हैं with proper labelling. Proper labelling. अगर आप वहां पर, अ, डायग्राम में चांद सितारे सब कुछ लगाकर आ जाएंगे, सूरज सब कुछ लगा देंगे, आपको नंबर नहीं मिलेंगे। आपको नंबर मिलते हैं लेबलिंग से, ठीक है। वो पागल नहीं है, वो ये नहीं देखेगा कि आपकी, अ, आर्ट कितनी अच्छी है, है ना, वो देखेगा कि आपको नॉलेज है कि नहीं है। क्लियर? वो आप देखेगा कि आपने लेबलिंग ठीक की है या नहीं की है, बस वहीं पर आपका गेम पता चल जाएगा उसको कि आप कितने पानी में हैं। ठीक है, ये हो गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो मैंने बहुत सारे एग्जाम जो आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं उसकी एक पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने है, वहां से आप उसको देख सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं उसको बनाने का। ठीक है, मैंने जितना सिंपलेस्ट वे में हो सके उतना सिंपलेस्ट वे में बताया है, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं सारे के सारे डायग्राम्स, जितने भी आपके ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं, मैंने सब बताए हैं, सब। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं कि अब सारी चीजें हो गई, ठीक है, आपने बेसिक क्लियर कर लिया, आपने, अ, नोट्स बना लिए, आपने डायग्राम प्रैक्टिस कर लिए, आपने फ्लो चार्ट में सारे के सारे पॉइंट्स लिख लिए, लेकिन याद कैसे होगी ये चीजें? लंबे समय तक याद कैसे रहेंगी? तो ये लंबे समय तक याद रहेगी अगर आप इन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अगर, आ, एक टॉपिक से आप एटलीस्ट 10 क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, बस मैं ज्यादा बोल ही नहीं रही, एक सिंगल टॉपिक से, जैसे मैं बात कर रही हूँ सेल ऑर्गेनेलीज, तो सारी के सारी सेल ऑर्गेनेलीज से अगर आप 10-10 क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो आपका खेल वहीं पर क्लियर हो जाएगा।
आपको आगे पढ़ने की जरूरत है ही नहीं। ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अगर आपके बेसिक क्लियर नहीं होंगे तो आप आगे नहीं चल पाओगे। अगर आपको स्केलेटल सिस्टम के बारे में पता ही नहीं है, अपनी बॉडी के बारे में पता ही नहीं है, तो आप क्या करोगे, है ना। आप फार्मेसी के स्टूडेंट्स हो, आपके लिए तो बहुत ज़रूरी है अपनी बॉडी के बारे में जानना कि हमारा दिल क्या काम करता है, हार्ट के क्या क्या पार्ट्स होते हैं, उनके क्या फंक्शन है, लंग्स क्या होते हैं, किडनीज क्या होती है, ठीक है। तो आपके लिए तो बहुत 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 ज़रूरी है इन सारी चीज़ों को पढ़ना, इन सारी चीज़ों को याद करना। तो मेरे हिसाब से तो सबसे पहले आपको जिस पे फोकस करना चाहिए वो है अपनी बेसिक बिल्डिंग, क्योंकि अगर वो क्लियर होगा तो सारी चीज़ें पता होंगी। देखिए, मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी चीज़ बना रहे हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कि दशहरा होता है सबके यहाँ पे, है ना, तो आप रावण बनाना चाह रहे हैं अपने घर पे हाथों से, लेकिन आपने अंदर का स्ट्रक्चर ऐसे ही बना दिया तो क्या वो खड़ा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। उसको सहारा तो आप दोगे नहीं वहां पे, है ना। तो सिंपल सी चीज है कि जब तक अंदर की चीजें मजबूत नहीं होगी तब तक आप बाहरी स्ट्रक्चर को कितना ही सुंदर बना लीजिए, बाहरी आपकी जो क्वेश्चंस होते हैं आप कितने ही सॉल्व कर लीजिए, लेकिन जब बाद में आपको पता चलेगा कि आपने कुछ चीजें तो छेड़ी ही नहीं है, है ना, अंदर को आपने मजबूत बनाया ही नहीं है, आपने बेसिक्स अपने क्लियर करे ही नहीं है, तो आप आगे क्या ही करेंगे। तो इसी के साथ मेरे ये टिप्स होते हैं खत्म, और I hope आपको सारी की सारी चीजें आ गई हैं समझ। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि फार्मेसी इंडिया लेकर आया है पहली बार दोनों भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में, बायलिंगुअल लैंग्वेज में ये मॉडल पेपर्स। ये मॉडल पेपर्स क्या हैं तो फिर से एक बार सुन लीजिए कि अगर आप डी फार्मा फर्स्ट ईयर में हैं और आपका भी यही सवाल है कि हमको समझ नहीं आता है क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, आंसर क्या है, हमको पढ़ने में दिक्कत हो रही है, उसके बाद अगर हम प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चन तो हमको क्वेश्चन नहीं समझ में आते, तो इसी के, इसी को ध्यान में रखते हुए फार्मेसी इंडिया ने ये मॉडल पेपर्स डिजाइन करे हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। तो आप इनको मंगा सकते हैं। कैसे मंगाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर आप जो नंबर गिवन होते हैं वहां भी जाकर आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। फार्मेसी इंडिया ऐप के थ्रू भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे ही और बढ़िया बेहतरीन एग्जाम टिप के साथ। तब तक के लिए stay tuned pharmacy India live. Thank you.